हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो CDS के लेकर है और इसमें CDS से रिलेटेड मैं आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं, इंक्लूडिंग एसएसबी प्रिपरेशन भी। अभी अभी आपने देखा कि यूपीएससी ने अपना 21 का एकेडमिक कैलेंडर भी डिक्लेयर कर दिया है, तो मैं उसके बारे में भी बात करूंगा। साथ में अभी जो CDS का एग्जाम नवंबर में होने वाला है उसके बारे में बात करूंगा, किस ढंग से पढ़ना है, कट ऑफ क्या-क्या होता है, यानी बहुत सारी इस सेशन में डिटेल इंफॉर्मेशन है। तो ये जो सेशन है नॉट ओनली कि आपको नवंबर में काम आने वाला है, अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हो थ्रू CDS जाने वाले हैं तो ये सेशन आपको हमेशा काम आएगा। तो मैं वन बाय वन आपको इंफॉर्मेशन देता हूं, जो जो कंफ्यूजन है वो भी बताता हूं। और एक और खास बात बोलना चाहूंगा कि CDS देने वाले में बहुत बड़ा परसेंटेज उन स्टूडेंट का होता है जिन्होंने nda की भी प्रिपरेशन की होती है, यानी जो nda की प्रिपरेशन ऑलरेडी कर चुका होता है, किसी कारण से कई बच्चे रिटर्न निकालने के बाद एसएसबी क्वालिफाई नहीं कर पाते। कुछ ऐसे होते हैं जिनका बाई चांस nda का रिटर्न भी क्लियर नहीं होता पर उनका ड्रीम डिफेंस में जाने का होता है, तो उनके पास ऑप्शन खत्म नहीं होते, बल्कि ग्रेजुएट लेवल पे ऑप्शंस और ज्यादा हो जाते हैं, मतलब ऑप्शन कम होने की जगह बढ़ जाते हैं। नॉट ओनली कि CDS, कई सारी टेक्निकल एंट्री, एनसीसी एंट्री, ये सब भी मिलती है। पर अभी इस सेशन में मैं पूरी तरह से फोकस CDS पे करूंगा। बाकी जो अदर एग्जाम्स होते हैं ग्रेजुएशन के साथ उनके लिए भी एक सेपरेट सेशन लूंगा। इस सेशन का क्या पर्पज है बताता हूं। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि अभी यूपीएससी ने जो अपना नया कैलेंडर डिक्लेयर किया 21 का, उसमें अगले CDS के एग्जाम के बारे में भी बताया गया है। तो अगले CDS की बात करूं तो cds 1 का जो एग्जाम है 2021 का, उसकी डेट तो है सेवंथ फरवरी, जिसका notification 28 अक्टूबर को आएगा और लास्ट डेट है 17 नवंबर। कहां कहां क्या क्या कंफ्यूजन होता है वो सारी बात करूंगा। ये cds 1 की बात हुई। इसी तरह से cds 2 के लिए भी हमको अभी से पता है कि cds 2 का जो एग्जाम होगा उसकी डेट है 14 नवंबर। CDS हमेशा फरवरी और नवंबर में होते हैं, वैसे ही है। और उसकी notification की जो डेट आएगी वो आएगी फोर्थ अगस्त को और फॉर्म आप ट्वेंटी फोर्थ अगस्त तक भर सकते हैं। ये तो एक बहुत बेसिक बात हुई जो मैं आपको इस सेशन में कवर करने वाला हूं, वो उस पर भी आता हूं। अच्छा, इसके अलावा बात करूं कि अभी जो आप cds 2 देने वाले हैं उसकी एग्जाम डेट आप सबको पता है एट ऑफ नवंबर है। इसके लिए कैसे प्रिपरेशन करना है इस सेशन में मैं आपसे ये बात करूंगा। कितना कट ऑफ जाता है, किस सब्जेक्ट पे कैसे फोकस करें कि हम कट ऑफ भी क्लियर कर लें बल्कि एक अच्छा स्कोर कवर करें। तो इस सेशन में आपको बहुत सारी डिटेल इंफॉर्मेशन मैं लाइन से देता जाऊंगा। तो सबसे पहले एक चीज याद रखिए, अगर बाई चांस आपने फॉर्म नहीं भरा तो ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त तक सबसे पहले तो आप फॉर्म फिल करिए CDS का, और आपको 8 नवंबर के लिए एग्जाम के लिए अपने आप को प्रिपेयर करना है। अगर मैं 8 नवंबर के लिए बात करूं तो हमारे पास अब बहुत ज्यादा टाइम नहीं है। अगस्त ऑलमोस्ट ये सुन रहे होंगे आपको तो 10 दिन बचे, सितंबर के 30 डेज मान लेते हैं, ठीक है, सितंबर के बाद अक्टूबर के 31 डेज मान लेते हैं और नवंबर में 8 तो होने ही, यानी 60 70, यानी हम लगभग लगभग मान सकते हैं कि ये जो 75 डेज हैं, इन डेज में कैसे प्रिपरेशन करें कि आप CDS का जो टू एग्जाम देने वाले हैं वो क्लियर कर लें। दूसरा, इस कंफ्यूजन से भी बाहर निकल जाएं कि एग्जाम होगा कि नहीं। आपने अभी एक न्यूज सुन ली होगी कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आईआईटी के एग्जाम, नीट के एग्जाम पोस्टपोन ना हो। nda 1 और 2 का एग्जाम भी सितंबर में होने वाला है और उसका एडमिट कार्ड आ गया, और ये एग्जाम तो नवंबर में होना है, यानी इसके पोस्टपोन होने के चांस नहीं है। बहुत सारे बच्चे मुझे अक्सर मैसेज करते हैं कि सर नवंबर में CDS होगा कि नहीं, notification तो आ गया। पर मैं आपको अब एक बात बोलना चाहूंगा कि जब इसके पहले के अगर एग्जाम होते जाएंगे तो इसके पोस्टपोन होने के चांस नहीं है, एक बात। दूसरी बात, नवंबर तक में बहुत टाइम है, बाई चांस कोई एग्जाम आगे पीछे पोस्टपोन भी हुए तो मुझे नहीं लगता कि CDS पोस्टपोन होगा, और ना होगा, और ना आपको ये थॉट के साथ प्रिपरेशन करना है। जब आप डिफेंस के लिए सोचते हैं तो आपकी सोच एकदम अलग होना चाहिए। जो मिस्टेक, देखिए मैं फिर बोलूंगा, मेरे पास सबसे ज्यादा अब CDS के बच्चे भी जुड़ने चालू हो गए, पहले nda के थ्रू बच्चे जुड़ने चालू हुए थे। तो जो मैंने गलतियां या जो कमी nda वाले बच्चों में देखी पढ़ते समय, कई बार जो बच्चे सिलेक्ट नहीं होते एसएसबी में रिजेक्ट, वो मिस्टेक दोबारा आपसे ना हो, इस बात को समझना है। और अगर आप nda की एसएसबी दे चुके हैं तो आपको ये सब पता है कि आपने पहले क्या-क्या मिस्टेक की, तो जो मिस्टेक आपने पहले की अगर वही दोहराने वाले हैं तो CDS देने का कोई मतलब नहीं। तो उन मिस्टेक से आपको बाहर निकलना है। nda के समय हो सकता है कि आपकी एज निकल गई, आपके पास अटेम्प्ट कम मिले, हो सकता है एसएसबी में स्क्रीन आउट हो गए हो, हो सकता है कॉन्फ्रेंस आउट हो गए, पर आपको पता होगा कि क्या आपके अंदर कमी थी। उन कमियों से निकल के, उन कमियों से आगे बढ़ के देखना है। तो सबसे पहले ध्यान रखिए कि बहुत फोकस पढ़ाई करनी है अगले 75 डेज, यानी इस सेशन का पर्पज ही यही है। और इवन आप आगे के भी CDS दोगे तो अपनी पढ़ाई में कहीं डिस्टर्बेंस नहीं लाना। याद रखिएगा, नवंबर के बाद अगला CDS फरवरी में होता है, अगेन कम टाइम होता है। और CDS और nda दो ऐसे एग्जाम है जिसका सीधा कंसेप्ट एज के साथ होता है कि आपकी एज जो है इतने साल से इतने साल के बीच है तो ही दे सकते हैं। उस पर भी आ रहा हूं मैं अभी। तो एक चीज याद रखिएगा कि सबसे पहले अभी आपको ये जो 75 डेज हैं इनका हर दिन ऐसा यूटिलाइज करना है कि आप जब अगले दिन पढ़ाई करें तो पिछले दिन से ज्यादा पढ़ाई की हो, और हर दिन जब सोने वाले हो तो ये फील हो कि यार आज मैंने जो टारगेट लिया था वो कंप्लीट हो गया। यानी डिफेंस वाली एक चीज बिल्कुल दिमाग में रखो कि सोने से पहले आपके अंदर एक चीज आ जाना चाहिए कि मुझे कल ये करना है और करके ही सोना है। क्योंकि जब हम डिफेंस के लिए सोचते हैं तो डिफेंस में एक चीज होती है कि टारगेट मिलता है और वो टारगेट समय पे ही पूरा करना होता है। आप देखते हो कि जो भी रेस्क्यू ऑपरेशन होते हैं, जहां पे भी प्रॉब्लम होती है, हमेशा सेना को बुलाया जाता है। क्योंकि मैं हमेशा ये मानता हूं और आप भी मानते हैं कि डिफेंस में एक ही चीज होती है, प्रॉब्लम कोई भी हो वो सॉल्यूशन की तरफ सोचते हैं। वही चीज मैं आपसे बोलूंगा, तो इस बात को आप ध्यान रखो क्या-क्या चीज इंपॉर्टेंट है।
अगर मैथ्स वीक है तो कहाँ स्कोर कर सकते हैं, अगर इंग्लिश वीक है तो कहाँ स्कोर कर सकते हैं, उन सब पे भी आता हूँ। तो ये छोटी सी एक चीज याद रखिएगा। तो अगर फॉर्म फिल नहीं किए तो समय रहते हुए फॉर्म फिल करिए, सारी इंफॉर्मेशन राइट रखिए, ईमेल एड्रेस वगैरह, पासवर्ड वगैरह कहीं लिख के भी रखिए। कई बार यही मिस्टेक हो जाती है कि पासवर्ड नहीं मिल रहा है, ये सब। और एग्जाम सेंटर को भी प्रॉपरली सिलेक्ट करिए जिससे आपको बाद में कंफ्यूजन ना हो। अब बात करते हैं कि आपको आईएमए के लिए, इंडियन मिलिट्री एकेडमी और आईएनए के लिए क्या आपकी डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। एक वैसे नॉर्मल का नॉर्मल सा कंसेप्ट है। अभी जो बच्चे देने वाले हैं उनके लिए ये दिया हुआ, उनके लिए जैसे अभी जो देने वाले हैं सेकेंड जुलाई से, सेकेंड जुलाई से अगर मैं बात करूँ तो सेकेंड जुलाई से 1997 से फर्स्ट ऑफ जुलाई 2002 के बीच में होना चाहिए। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा, जहाँ पर nda की एज खत्म होती है वहीं से CDS की एज चालू हो जाती है। जैसे अभी जो आप लोग देने वाले हैं उसके लिए सीधा फॉर्मूला है कि सेकेंड जुलाई 1997 से कहां तक होना चाहिए, फर्स्ट जुलाई 2002 तक। अब अगर आप अगले CDS की बात करें, cds 2 2020, अगर मैं 21 के cds 1 की बात करूं तो कुछ नहीं, ये सेकेंड जनवरी 1998 हो जाएगा, ये फर्स्ट जनवरी 2003 हो जाएगा। बस ऐसे छह-छह महीने करके बढ़ा लें। ये बात बहुत कम लोग ध्यान देते हैं और मैं बोलूंगा यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको इतनी सी एक छोटी सी बात ध्यान रखनी है कि चाहे आप नेवल एकेडमी में जा रहे हो, चाहे आईएमए में जा रहे हो, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है ये अभी जैसे जुलाई से ये जुलाई तक, सेकेंड जुलाई से 97 से 2000, इसमें बस छह-छह महीने ऐड करते चलें जो भी आगे के आप CDS देने वाले हैं बस। अब कोई बच्चा मान लो, ये भी क्वेश्चन होता है, कोई बच्चा मान लो कि सेकेंड जुलाई की जगह फर्स्ट जुलाई 1997 को पैदा हुआ है, और यह भी याद रखिएगा कि टेंथ की मार्कशीट में जो होता है उसे ही फाइनल माना जाता है, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट कुछ नहीं। अगर आप फर्स्ट जुलाई 1997 को भी पैदा हुए तो भी, और आप थर्ड जुलाई 2002 को पैदा हुए तो भी आप एलिजिबल नहीं है। ये बच्चा अगले CDS के लिए है, इसका CDS का चांस खत्म, यानी एक दिन भी आगे पीछे पूछना नहीं। तो आप हमेशा ही पूछते हैं कि सर मेरे पास CDS या nda के कितने अटेम्प्ट बचे, तो आप इसको ऐड करते चलो हर बार छह-छह महीने। जब भी टू होता है तो जुलाई होता है, जब भी वन होता है तो जनवरी होता है, ये ध्यान रखिए। तो ये एक बेसिक चीज है जिस पे ध्यान रखना है। इसके बाद बात करता हूं मैं कि इसके बारे में कुछ चीजों के बारे में आपको प्रतीक सर बताएंगे, तो मैं आपको जैसे आप बात करते हैं बात करते हैं मार्क्स की। तो मार्क्स के बारे में बात करें तो देखिए दो चीजें हो गई। जब आप आईएमए के लिए, आईएनए के लिए और एयरफोर्स के लिए देते हैं तो आपके लिए फिजिक्स के मतलब आपके लिए मैथ्स भी एक एलिमेंट्री सब्जेक्ट कंपलसरी होता है। केवल ओटीए वाले बच्चे मैथ्स से बच सकते हैं, तो और या गर्ल्स ओटीए में जाती हैं। तो अगर आप आईएमए में जाने का सोच रहे हैं या आईएनए में जाने का सोच रहे हैं या एफए में जाने का सोच रहे हैं, तो ये ध्यान रखिए कि आपको मैथ्स कंपलसरी देना पड़ेगा। यानी आपको एक इंग्लिश का पेपर, एक जनरल नॉलेज का पेपर और एक एलिमेंट्री मैथमेटिक्स का पेपर देना है, जो दो घंटे का होगा और हंड्रेड मार्क्स का होगा। ये बात ध्यान रखिए, केवल ओटीए वाले जो बच्चे होते हैं उन्हीं के पास एक ऑप्शन है कि वो मैथ्स छोड़ सकते हैं। तो बहुत बड़ा परसेंटेज जो होता है CDS में, जो मैंने देखा है, वो ऑब्वियसली आप सब चाहोगे कि आईएमए में जाओ या, या इंडियन एयरफोर्स में जाओ या नेवल एकेडमी में, तो उस केस में आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको मैथ्स, इंग्लिश और जनरल नॉलेज तीनों पे फोकस करना है। केवल ओटीए में जाना या आपका सब्जेक्ट मैथ्स फिजिक्स नहीं है ग्रेजुएशन लेवल पे या बीटेक नहीं किया, तो ही एक पॉसिबिलिटी है कि आप फिर ओटीए देंगे जहाँ पर मैथ्स आपके पास आपको नहीं देना होगा। अगर मैं इसके बारे में मार्क्स के बारे में बात करूँ तो वन थर्ड जो है वो नेगेटिव मार्किंग होती है। देखिए सिलेबस देखें तो इंग्लिश, जनरल नॉलेज, मेरा सब्जेक्ट मैथ्स है तो मैथ्स पे थोड़ी सी बात करूँ तो मैथ्स के पोर्शन में arithmetic, algebra, geometry, mensuration, statistics, trigonometry कहां से पढ़ें मैं बताता हूं। अभी मैं आने वाले कुछ दिनों में सेशंस भी लूंगा। नाइन्थ और टेंथ की जो बुक होती है एनसीईआरटी की, स्पेशली एनसीईआरटी की, बल्कि एट से ले लें, एट, नाइन्थ और टेंथ की मैथ्स की बुक ही आप एक तरह से समझ लें कि CDS का सिलेबस है। बस कॉम्पिटिटिव लेवल पे कैसे करना है वो एक डिफरेंट बात है, पर सिलेबस यही है, बस ये समझ लें आप। तो अर्थमेटिक मतलब पूरी बेसिक अलजेब्रा वगैरह है इसमें, है ना, अर्थमेटिक और अलजेब्रा ये दोनों हो गया। ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, कई बार जो स्टेटिस्टिक्स एंड ट्रिग्नोमेट्री, ये एक स्कोरिंग होता है अगर आपका ट्रिग्नोमेट्री पे कमांड हो तो। अगर आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ मैथ्स नहीं होता तो कई बार इस पे कमांड नहीं आता, पर ट्रिग्नोमेट्री CDS में जो आता है वो काफी बेसिक लेवल का आता है। मैं आपको उसकी कुछ टेक्निक्स बताऊंगा जिससे आप कर पाए। बाकी स्टेटिस्टिक्स ये भी आपके लिए स्कोरिंग है। प्रॉब्लम अक्सर जाती है मेंसुरेशन और ज्योमेट्री में, अक्सर ये प्रॉब्लम वाले एरिया नहीं है अर्थमेटिक, अलजेब्रा, स्टेटिस्टिक्स, ट्रिग्नोमेट्री, यानी प्रॉब्लम एरिया केवल ज्योमेट्री और मेंसुरेशन है, पर वो भी आप अगर कर लें तो अच्छा है।
इन जनरल देखें तो 20 परसेंट मिनिमम कट ऑफ होता है, पर मैथ्स मुझे ऐसा लगता है कि एक ऐसा सब्जेक्ट हो सकता है जिसमें आप 100 में से आउट ऑफ 100 60 70 तक स्कोर कर सकते हैं एक प्रॉपर तरीके से पढ़ने पे। तो ये एक छोटी सी चीज आपको ध्यान रखनी है कि किस ढंग से पढ़ना है। एसएसबी प्रोसीजर के बारे में मैं आपको बोलूँगा, प्रतीक सर आपको इसकी डिटेल बताने वाले हैं। अब मैं बात करता हूं कट ऑफ को लेके। तो कट ऑफ को लेके मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब इसका कट ऑफ हम देखते हैं तो देखिए बिल्कुल क्लियरली लिखा हुआ मैंने IMA, INA naval academy, air force, OTA main, OTA women. केवल एक ओटीए ऐसा है जिसमें मैथ्स नहीं होता एग्जाम में। बाकी सभी को देखें, सबसे देखें, ऊपर देखें तो ऑब्वियसली एयरफोर्स काफी ऊपर जाता है। अच्छा, ये दिया हुआ subject to minimum 20% marks of paper one, ten percent marks in paper two, 20% marks in paper three, right. यानी अलग-अलग साल में ये कट ऑफ देते हैं। ये 2019 का एक बेसिक मैंने आइडिया लिखा है। यानी जिस बच्चे का लास्ट कैंडिडेट जो जिसका 116 है उसका आईएमए में सिलेक्शन रिटर्न में हुआ है, जिसका 105 है लास्ट उसका नेवल एकेडमी में, जिसका 129 लास्ट बच्चे जिसका स्कोर है वो एयरफोर्स में, और ओटीए मेन में 78, ओटीए वुमेन में। बट फिर उसके बाद रिटर्न टेस्ट के बाद बात आती है एसएसबी की, और इन दोनों को मिलाने के बाद जिसका 240 स्कोर था 242 वो आईएमए में सिलेक्ट हुआ। अगर जिसका 233 था वो नेव-, आ, नेवल एकेडमी में, और एयरफोर्स में 264, 160, 162, ओटीए में ऑलमोस्ट सेम होता है। ये मैं आपको केवल इसलिए बता रहा हूं कि ये एक चीज आपको अभी से इस बात के लिए तैयार करेगी कि आपको बेसिकली करना क्या है, कितना स्कोर लाना। देखिए कोई बहुत बड़ा स्कोर नहीं है 116। अगर मैं थोड़ी देर के लिए 20-20% भी मान लूं हर पेपर का, आप 10% दिया भले ही, पर आप तो मान के चले 20-20%, तो मैं ये बोलूंगा कि 20 नंबर मैथ्स में क्या कंसेप्ट क्या होता है वो समझना आप जरा। 20% आपको, 20% आपको मान लो हम तीन सब्जेक्ट की बात करें, मैथ्स, जनरल नॉलेज और हम बात करें इसके अलावा इंग्लिश, ठीक है। अगर मैं बोलूं मैथ्स में 100 में से आप 20 नंबर, जी इसमें जीके में भी 20 नंबर, जीके भी है ना, और इंग्लिश में भी 20 नंबर, ये तो मिनिमम हुआ। बट इसको मिला के तो 60 होते हैं, यहां तो 160 है। अब आपके पास या 105 है या 129 है, तो क्या करेंगे? तो समझिए ध्यान से, इसके बाद आपको इनमें से किसी एक सब्जेक्ट में या किसी दो सब्जेक्ट में स्कोर बढ़ाना पड़ेगा। तो मेरा यह मानना है, क्योंकि मैंने जिस ढंग से पेपर देखे हैं, मैथ्स में आप अगर 50 टू 60 स्कोर कर लेते हैं तो ये आपकी सबसे बड़ा बोनस होगा। इंग्लिश में भी अगर आप ट्राई करें 40 टू 50 का, एक एवरेज मान के चल रहा हूं, और जीके में भी 50 का, तो आप लगभग 150 स्कोर कर सकते हैं और 150 में आप 100% सेफ जोन में हैं। यानी अगर आप 50% के आसपास पेपर में स्कोर करेंगे तो कोई कारण नहीं है कि आपको कोई रोक दे CDS के सिलेक्शन में, कोई नहीं रोक सकता। बट ये एक प्रॉपर राइट टेक्निक की पढ़ाई से ही पॉसिबल है। राइट टेक्निक का मतलब पेपर में जैसे आपने मान लो ट्रिग्नोमेट्री किया तो 5 साल के ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन और उस जैसे 50 क्वेश्चन और करके देखना है। अर्थमेटिक किया तो अर्थमेटिक के क्वेश्चन उसके, और फिर क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच, टाइमिंग, ये सब चीजों का कॉम्बिनेशन होता है। वो इंग्लिश की बात करूँ तो मैथ्स nda से इजी होता है, बट इंग्लिश या जनरल नॉलेज की बात करूँ, जनरल अवेयरनेस की बात करूँ, मतलब आपकी इन जनरल हिस्ट्री वगैरह इन सब की बात करूँ, क्योंकि सब आ जाता है। जहाँ nda में हम उसको, अ, जीएटी बोलते हैं, वहाँ पर, यहाँ पर ये हमारे पास इसमें सब कुछ हो गया। तो आपकी यहाँ पर थोड़ा सा लेवल हाई होता है, अपने आप को तैयार करना पड़ेगा जब भी पॉसिबल है कि आप अच्छा स्कोर कर पाए। तो ये एक चीज ध्यान रखिए, मैंने अलग-अलग साल के कट ऑफ लिए हैं, पर आप किसी भी साल का कट ऑफ देखें तो थोड़ा बहुत ही अंतर होता है। देखिए 180, 98, 130 है, कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। ये 69, 69 है। यहां देखिए तो कोई ये 78, 78 है, 116, मतलब आप किसी भी साल के अगर कट ऑफ को देखें, 2018 के 1 का है, मैंने इसलिए निकाला था कि लगभग हम ये मान लें कि अगर हम 150 प्लस स्कोर कर रहे हैं तो हम एयरफोर्स के लिए तक एलिजिबल हैं, बाकी 98 तक भी देखो आपको रिटर्न का कॉल आता है। और इसका लगभग लगभग डबल से ज्यादा कर लीजिए थोड़ा सा, तो आप फाइनली एसएसबी भी फाइनल कर लेते हैं। अब रिटर्न स्कोर अच्छा होने का फायदा आपको वहाँ मिलेगा रैंक वाइज, इस बात पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ये अलग-अलग एग्जाम्स के मैंने कट ऑफ दिए हैं, ये देखिए 20% मार्क्स, 20% मार्क्स, 20%, यानी जैसे ये है 2018 का रिजल्ट, तो देखिए आईएमए में 20% मार्क्स, 116, आईएनए 20%, 102, एयरफोर्स 131, यानी लगभग लगभग अगर हम हर साल का देखें तो उतना ही जाता है। तो एक राइट टेक्निक से की गई पढ़ाई से आप CDS निकाल सकते हैं। तो मैं आप सबको एक चीज बोलूँगा यहाँ पर, अभी इसके अलावा ये पूरी देखिए हर एग्जाम्स के साथ अगर देखूँ 125, 118, 144, बिल्कुल सिमिलर है, कोई कंफ्यूजन नहीं। मान के चलिए कि एयरफोर्स में जाना है, मान लीजिए तो आप 150 के आसपास, आईएनए में जाना है तो 100 परसेंट 130 के आसपास, आईएमए में जाना है 130 के आसपास। अगर ये स्कोर कर रहे हैं तो आप क्वालिफाई कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हम अपने आप को 300 मार्क्स में से 200 मार्क्स के लिए अगर प्रिपेयर कर लिया तो कोई रीजन नहीं है कि आपको कोई रोक दे। तो ये मैंने कट ऑफ निकाले हैं किसी भी साल का, देखिए आप वही 120, 111, 135, और कोई किसी भी साल किसी भी CDS में कोई ऐसे बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं आते। तो अब आपको इस बात को समझना है, इमीडिएटली एक्शन लें, पढ़ाई चालू कर दें, कोई कंफ्यूजन ना रखें। अगर जो मिस्टेक nda के समय की थी या nda के एसएसबी में जो आपको लगा कम रह गया, उन सबको दूर करके नए सिरे से सोचिए। और ग्रेजुएट लेवल पे बहुत सारी एंट्री होती है, केवल CDS नहीं है, आपके पास afcat है, अगर आप टेक्निकल हैं, मान लो बी वगैरह, तो आपके पास टेक्निकल एंट्री है, अगर एनसीसी वाले हैं तो एनसीसी एंट्री है, ऐसी बहुत सारी डायरेक्ट एसएसबी एंट्री भी है। यानी अगर हम देखें तो हमारे पास जाने के ऑप्शन बहुत है, बस आपके अंदर ये जज्बा होना चाहिए कि मुझे जाना है तो डिफेंस में ही जाना। अगर ये सोच लेके ही आप nda के बाद भी आज मेहनत कर रहे हैं तो आप डेफिनेटली सिलेक्ट होंगे। अब मैं इसके अलावा कुछ और भी बहुत छोटी-छोटी चीजें होती हैं कि एसएसबी में क्या बातें याद रखना है, फॉर्म भरते समय क्या-क्या बातें याद रखनी है, यानी कई और भी चीज होती हैं। आपको हिस्ट्री में क्या पढ़ना है, पॉलिटी में क्या पढ़ना है, इंग्लिश में क्या पढ़ना है, मैथ्स में मैं आपकी हेल्प करूँगा, वो सब भी आपको इस सेशन में कवर किया जाएगा। प्रतीक सर उसके बारे में काफी डिटेल में आपको बताएँगे, तो इस सेशन को आप पूरा ध्यान से एंड तक सुनिए। और फिर कोई भी क्वेश्चन या डाउट रहता है तो आप कमेंट्स में लिखिए, जो मैं अगला सेशन लूँगा। अब अभी तक CDS के बहुत समय से सेशन नहीं लिए थे, आप लोग बोल रहे थे, पर आने वाले दिनों में आपको CDS के भी काफी रेगुलर सेशन मिलने वाले हैं। Thank you and all the best.
Hello students and Jai Hind. So we are going to continue with the discussion जो अभी तक सर कर रहे थे। जो बातें सर ने बताई हैं I hope so आप लोगों ने अच्छे से उनको समझा होगा, ग्रास्प किया होगा। उसके अलावा अगर आपको उसमें कुछ डाउट है तो you can ask your questions in the comments and we will be happy to answer them. हम लोग जो डिस्कशन को सर जहाँ तक करके गए हैं उसी के आगे हम लोग अपने डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले we will be talking about educational qualifications. जितने क्वालिफिकेशंस आपके पास में कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज के एग्जामिनेशन में अपीयर करने के लिए ज़रूरी होते हैं। अगर आप इंडियन मिलिट्री एकेडमी के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर अगर आप ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, इधर you are applying for army in via Indian Military Academy, else you are applying for army via Officers Training Academy, उस केस में आपको मिनिमम एक डिग्री होना जरूरी है, यानी कि मिनिमम आपको एक ग्रेजुएट होना जरूरी है। Unless and until you are not a graduate you can not apply for the Combined Defence Services examination. या फिर अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं किसी भी फील्ड से, किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, you are a graduate, you have a degree, from a recognized university, then you can apply for either Indian Military Academy, else you can apply for Officers Training Academy Chennai. इसके बाद में अगर आप इंडियन नेवल एकेडमी की बात करोगे, अगर आप नेवी के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो इसमें इंजीनियरिंग में डिग्री होना जरूरी है फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूशन। इंजीनियरिंग में चाहे वो किसी भी ब्रांच वगैरह से हो, दैट्स अ डिफरेंट मैटर, मगर इंजीनियरिंग में आपको डिग्री जो है वो जरूरी है। If you are not an engineering graduate you can not apply for Indian Naval Academy. तो ये एक दूसरा पॉइंट हो गया। थर्ड है एयरफोर्स एकेडमी। एयरफोर्स एकेडमी के लिए आपको एक डिग्री एक रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से करना जरूरी है with physics and mathematics at ten plus two level, यानी कि आपने या तो ग्रेजुएशन किया हो मगर टेन प्लस टू लेवल पर आपने फिजिक्स और मैथ्स पढ़ा हो। अगर आप किसी भी, अ, स्ट्रीम से ग्रेजुएट हैं मगर अगर आपने फिजिक्स और मैथ्स पढ़ा है टेन प्लस टू के लेवल पर, तब आप एयरफोर्स एकेडमी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपने इंजीनियरिंग करी हो, अगर आपके पास इंजीनियरिंग की डिग्री हो, तब फिर जो है आप, अ, अ, एयरफोर्स एकेडमी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो है वो अलग-अलग आपके क्वालिफिकेशंस वगैरह रखे गए हैं। If you are applying for army, army में आपके पास दो ऑप्शंस हैं, Indian Military Academy and Air Force Academy, Indian Military Academy and Officers Training Academy. दोनों के केस में अगर आपने अप्लाई करना है तो आपके पास में एक डिग्री होना जरूरी है। रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से इधर आपके पास डिग्री हो या फिर डिग्री का इक्विवेलेंट होना जरूरी है। नेवी के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं इंडियन नेवल, नेवल एकेडमी के लिए, देन मस्ट है कि आप एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हो, आपके पास डिग्री हो इंजीनियरिंग में। एयरफोर्स एकेडमी के लिए कर रहे हैं तो उसके लिए भी या तो आपने इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल कर रखी हो या तो आप डिग्री हो आपके पास इंजीनियरिंग में, और अगर इंजीनियरिंग में डिग्री नहीं है तो फिर, आ, आपने कोई और, आ, डिग्री करी हो, कोई और, आ, सब्जेक्ट वगैरह से आपने ग्रेजुएशन में डिग्री करी हो, बट मैथ्स और फिजिक्स अगर आपने टेन प्लस टू के लेवल पर यानी कि ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, देन दैट विल सफाइस। लड़कियों के केस में, गर्ल्स के केस में women are eligible to apply for Officers Training Academy only, तो फिर इट डजेंट मैटर कि उन्होंने मैथ्स पढ़ा है, इंजीनियरिंग करी है, नहीं करी है। If you are a graduate, specifically women candidates की मैं बात कर रहा हूँ, अगर कोई फीमेल कैंडिडेट अगर ग्रेजुएट हैं तो फिर वो ओटीए के लिए अप्लाई कर सकती हैं। Beside OTA they are not eligible to apply for any other institutions. तो ये तो बात हुई एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की, जितने मिनिमम आपके पास में होना जरूरी है if you want to apply for Combined Defence Services examinations. अब यहाँ पर कुछ बातें हमको ध्यान में रखनी है, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिनको हमको ध्यान में रखना है। अगर किसी कारणवश आपने फॉर्म भरा और उस फॉर्म को भरने के बाद में अगर आपको किसी तरीके से कंसर्न अथॉरिटीज के साथ में, इधर with for army, navy, air force, अगर आपको किसी तरीके का कोई कम्युनिकेशन वगैरह करना पड़ रहा है, अगर आपको किसी तरीके से, अ, किसी बात के लिए उनको अगर लेटर्स लिखना पड़ रहे हैं, कि मेल करना पड़ रहा है, तो, अ, अगर आपने कोई कम्युनिकेशन वगैरह करना है कमीशन वगैरह के साथ में, यूपीएससी का फॉर्म भरा है तो यूपीएससी से, अ, को अगर आप कुछ कम्युनिकेशन वगैरह कर रहे हैं, आपकी एप्लीकेशन के रिस्पेक्ट में, या फिर आर्मी हेडक्वार्टर्स, नेवी हेडक्वार्टर्स या किसी और आप एयरफोर्स हेडक्वार्टर्स में अगर आप कम्युनिकेशन वगैरह कर रहे हैं, तो कुछ चीज़ों का हमको ध्यान रखना है। सबसे पहला तो आपने आ, किस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया है और उसका क्या साल था, ये बात आपको स्पेसिफिकली मेंशन करना पड़ेगी। यानी कि अगर आप CDS के रिस्पेक्ट में अप्लाई कर रहे हैं तो कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज 1 2020 या फिर 2 2020, 1 2021, 2 2021, व्हाटसोएवर, आपको एक तो साल बताना है उस एग्जामिनेशन का और आपको नाम बताना है। अगर किसी कारणवश आपको आपके कैंडिडेचर के रिस्पेक्ट में अगर यूपीएससी से कम्युनिकेशन करना पड़ रहा है, आर्मी नेवी एयरफोर्स किसी से कम्युनिकेट करना पड़ रहा है, तो पहली चीज कौन से एग्जाम के रिस्पेक्ट में आप कम्युनिकेट कर रहे हैं और किस साल में आपने एग्जाम दिया था। दूसरा, जब आप फॉर्म भरेंगे तो एक रजिस्ट्रेशन आईडी बनती है जिसको हम लोग आरआईडी बोलते हैं, ये आपको कोट करना पड़ती है। तीसरा, अगर आपका रोल नंबर रिसीव हो गया है तो आपको अपना रोल नंबर उसमें मेंशन करना पड़ता है। चौथा, आपको अपना नाम मेंशन करना पड़ता है and that too in block letters. और उसके बाद में पूरा आपका कंप्लीट पोस्टल एड्रेस जैसा कि आपने एप्लीकेशन में दिया था विद टेलीफोन नंबर, अगर आप, आपने उसको उसमें मेंशन किया था। इतनी इन्फॉर्मेशन आपको बतानी पड़ेगी अगर आपको आ, या तो यूपीएससी के साथ में या फिर यूपीएससी के अलावा अगर आप किसी और कंसर्न अथॉरिटी के साथ में अपने एग्जाम या फिर अपने कैंडिडेचर के रिस्पेक्ट में अगर आप कम्युनिकेशन वगैरह रखते हैं तो। हैविंग सेड that, अब थोड़ा सा हम लोग बातचीत करेंगे जीएस और इंग्लिश के सिलेबस के बारे में। और उसके पहले एक छोटा सा पॉइंट ये है कि इस एग्जामिनेशन में पेनल्टी वगैरह है रॉन्ग मार्क्स वगैरह, रॉन्ग आंसर्स के लिए। अगर आपने कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट किया और अगर वो गलत हो जाता है तो उस केस में आपके वन थर्ड या फिर 0.33 मार्क्स जो हैं वो कट जाएंगे। ये बात अपने को याद रखनी है कि नेगेटिव मार्किंग या फिर पेनल्टी है अगर आपने रॉन्ग आंसर दिया है तो। तो अगर आपने कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट किया और उसे आपने गलत अटेम्प्ट कर दिया, उस केस में आपके 0.33 मार्क्स या फिर 1.3 मार्क्स कट जाएंगे। अगर आपने एक की जगह अगर आपने दो ऑप्शंस या तीन ऑप्शंस या चार ऑप्शंस भर दिए, क्योंकि आपको अल्टीमेटली चार बबल्स फिल करना है, A B C D, objective type paper होने वाला है तो आपको चार बबल्स दिए जाएंगे, उन चार में से कोई एक बबल आपको फिल करना है। लेट से आपने बी बबल फिल किया और आप, ये बी जो है वो करेक्ट आंसर नहीं है, वो गलत हो गया, तो फिर उस केस में तो वन थर्ड आपके मार्क्स कट जाएंगे। बट अज्यूम कर लेते हैं कि आपने बी और सी दोनों भर दिए हैं साथ में और उसमें से बी जो है वो सही आंसर था, मगर क्योंकि आपने एक की जगह दो बबल्स भर दिए हैं तो उस केस में होगा ये कि अभी भी ये जो आपका आंसर है इसको रॉन्ग कंसिडर किया जाएगा और अभी भी आपके वन थर्ड मार्क्स कटेंगे। तो ये बात का हमको ध्यान रखना है कि अगर आपने गलत आंसर किया तब तो आपके मार्क्स चलिए खैर कटेंगे कटेंगे, मगर अगर आपने इस तरीके की सिचुएशन कर दी कि एक की जगह दो या तीन बबल्स भर दिए या फिर चार बबल्स भर दिए फॉर that matter, तो भले ही इनमें से कोई एक ऑप्शन आपका सही है मगर उसके बाद में भी आपके वन थर्ड मार्क्स कटेंगे, आपका जो आंसर है उसे रॉन्ग माना जाएगा।
हैविंग सेड that, अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किया, अगर आपने ऑप्शन को खाली छोड़ दिया, तो फिर उस केस में इसको अनअटेम्प्टेड माना जाएगा और उस केस में फिर आपके मार्क्स वगैरह नहीं कटेंगे या डिडक्ट नहीं किए जाएंगे। तो इतनी जो है बातें हमको याद में रखनी है या फिर इनको हमको ध्यान रखना है। Now we'll be talking about uh, syllabus of English and general knowledge. Maths का syllabus sir in the subsequent uh, lectures जो CDS के होंगे उसमें डिस्कस करेंगे आपके साथ में। तो इंग्लिश का जो पेपर होगा उसमें 120 क्वेश्चंस आने हैं। पहली बात 120 क्वेश्चंस फॉर 100 मार्क्स, 100 मार्क्स का आपका पेपर है और 120 इसमें सवाल आएंगे। दो घंटे का आपको टाइम मिलेगा। और इंग्लिश का पेपर इस तरीके से बनाया जाता है कि एक व्यक्ति जिसको अगर बेसिक या एलिमेंट्री नॉलेज है इंग्लिश लैंग्वेज का, तो वो इन क्वेश्चंस को आंसर कर सकता है। आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इंग्लिश में, सबसे पहले तो आपसे पैराग्राफ्स वगैरह दिए जाएंगे आपको, और पैराग्राफ पढ़कर फिर आपको उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस होंगे और उनके आपको जवाब देने होंगे। पहले तो ये वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलेंगे। दूसरा आपको सिनोनिम्स वगैरह देखने के लिए मिलेंगे, एंड तीसरा आपको एंटोनिम्स देखने के लिए मिलेंगे, यानी कि आपके पर्यायवाची शब्द हो गए या फिर विलोम शब्द हो गए, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलेंगे। एक वर्ड आपको दिया जाएगा और बोला जाएगा कि आपको इसका सिनोनिम या फिर पर्यायवाची बताना है या फिर एंटोनिम या फिर विलोम शब्द बताना है। इस तरीके के क्वेश्चंस वगैरह आएंगे। उसके बाद में सेंटेंसेस वगैरह जम्बल्ड रहेंगे, जम्बल्ड सेंटेंसेस वगैरह को आपको फिर सही कर कर उनका करेक्ट पैटर्न जो है सेंटेंस का वो बताना है। इस तरीके के क्वेश्चंस वगैरह आपको देखने के लिए मिलेंगे। इसके अलावा ग्रामर वगैरह के आपको एरर्स वगैरह स्पॉट करने हैं, या फिर आपको एक पूरा पैराग्राफ दिया जाएगा जिसमें कई जगहों पे वर्ड्स वगैरह मिसिंग होंगे और आपको उन मिसिंग वर्ड्स के ऑप्शंस दिए जाएंगे और उसमें से फिर आपको उनको फिल करना होगा। इस तरीके के जो हैं छः सात वैरायटी के क्वेश्चंस वगैरह इंग्लिश के पेपर में आते हैं। कंपैरेटिवली आसान होता है अगर आप न्यूज़पेपर रीडिंग को अपनी हैबिट बना के रखेंगे, नॉवेल्स वगैरह या फिर लिटरेचर वगैरह थोड़ा बहुत पढ़ते रहेंगे, और बेसिक अगर आपको इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग है, अगर आपकी लैंग्वेज पे कोई बहुत ज़्यादा आपको मतलब ऐसा नहीं है कि फ्लावरी लैंग्वेज आना चाहिए या फिर बहुत आपको इंग्लिश में आपने बी एम ए कर रखा हो या फिर बहुत प्रेस्टीजियस इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़े हो तभी आपसे पेपर बनेगा, ऐसा नहीं है। आपको बेसिक एक अंडरस्टैंडिंग अगर इंग्लिश की है, थोड़ा बहुत अगर आप कंफर्टेबल हैं, तो आपको ये क्वेश्चन पेपर अटेंड करने में कोई खास मुश्किल नहीं आएगी एंड आप इसमें बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो इसके लिए दो तीन चीज़ें हमको ध्यान में रखनी होंगी। न्यूज़पेपर वगैरह थोड़ा सा पढ़ते रहें, कुछ अच्छी नॉवेल्स या कुछ अच्छे लिटरेचर को थोड़ा सा आप पढ़ते रहें, एंड बेसिक आप एक दो बार यूपीएससी की वेबसाइट पर जाके क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करके देखें, आपको एक अंडरस्टैंडिंग लगेगी कि किस तरीके से क्वेश्चन आ रहे हैं, क्या लेवल है, क्या इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है एंड किस तरीके से वो सब करना है, उसके बारे में आगे आप हाँ सब्सिक्वेंट लेक्चर्स में और ज़्यादा जानेंगे। इसके बाद आता है जनरल नॉलेज या जनरल स्टडीज। जनरल स्टडीज का जो पेपर होता है ये भी दो घंटे का होता है एंड इस पेपर में भी 120 क्वेश्चंस आते हैं। 100 मार्क का आपका पेपर होता है एंड 120 क्वेश्चंस इसमें आते हैं। इसमें अब जनरल नॉलेज जो है यहाँ थोड़ा सा नेशनल डिफेंस एकेडमी के कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो जनरल स्टडीज वगैरह का जो लेवल है थोड़ा सा आपको अच्छा देखने के लिए मिलता है।
nda के जो बच्चे होते हैं जनरली उनके लिए जीएस का लेवल उतना ज़्यादा नहीं होता, मतलब उतने कॉम्प्लिकेटेड या हार्ड या टफ क्वेश्चंस उतने नहीं आते हैं जनरल स्टडीज़ वगैरह में, जो भी 50-55 क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। मगर यहाँ पर 120 क्वेश्चंस आर बीइंग आस्क्ड। एक पूरा का ऊपर, एक पूरा का पूरा पेपर जनरल स्टडीज का हो रहा है और इसमें काफ़ी वाइड वैरायटीज ऑफ सब्जेक्ट से क्वेश्चंस वगैरह आते हैं। आपसे हिस्ट्री में सवाल पूछे जाते हैं और अब हिस्ट्री बोल दिया तो फिर ऐसा नहीं है कि हिस्ट्री का मतलब क्या एक पर्टिकुलर कोई पार्ट होगा। हिस्ट्री में आपका एंशिएंट हिस्ट्री से सवाल आते हैं, मिडीवल हिस्ट्री से सवाल आते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री से सवाल आते हैं, आर्ट्स एंड कल्चर के सवाल पूछे जाते हैं। ज्योग्राफी में आपकी Indian geography and physical geography में से बड़े डिटेल सवाल पूछे जाते हैं। आ, इसके बाद में फिर इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस से काफ़ी अच्छे सवाल वगैरह पूछे जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा डिटेल में सवाल वगैरह पूछे जाते हैं। यहाँ से अच्छे थॉरो नॉलेज आपको पॉलिटी का होना ज़रूरी होता है उनको आंसर करने के लिए। एनवायरमेंटल इकोलॉजी एंड बायोडाइवर्सिटी से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जनरल साइंस वगैरह के काफ़ी अच्छे सवाल आपको देखने के लिए मिलते हैं। रिसेंट करंट इवेंट्स वगैरह जो हो रहे हैं उससे रिलेटेड सवाल यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। इकोनॉमी के क्वेश्चंस वगैरह काफ़ी ज़्यादा आते हैं। तो काफ़ी वाइड मतलब गैमेट या फिर काफी वाइड स्पेक्ट्रम है जिसमें से क्वेश्चन पेपर बनाया जाता है, जिसमें से क्वेश्चंस वगैरह पूछे जाते हैं। तो इन आ, सारे सब्जेक्ट्स वगैरह पर आपको आ, अच्छे से पढ़ाई करना जरूरी होती है, थॉरोली आपको डिटेल में इनको देखना होता है। And after that you will find कि जनरल नॉलेज का पेपर इतना मुश्किल नहीं लगता, उतना आ, उतना ज़्यादा टफ नहीं लगता। बट अगर आपको बिल्कुल ही नॉलेज नहीं है या फिर बहुत एलिमेंट्री नॉलेज है, in that case general studies paper is a tough nut to crack. But if you are having a little bit of sincerity, आपने एनसीईआरटीज देख रखी हैं, आपने इन सब्जेक्ट्स के बारे में बेसिक अंडरस्टैंडिंग ले रखी है, आपको थोड़ा बहुत अंदाजा है एंड आपने कम से कम एनसीईआरटीज को पढ़कर रिवाइज किया है, in that case general knowledge का पेपर या जनरल स्टडीज के पेपर में आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, आप अच्छा एक्सेल कर सकते हैं। एंड उसके बाद में फिर जब मेरिट वगैरह आएगी, यहाँ पे किए गए स्कोरिंग वगैरह से आपको आपका मेरिट लिस्ट में अच्छी रैंक वगैरह स्कोर करने में भी मदद मिलती है। तो that's about English and general studies and now we'll be talking about other aspects. Now the most important thing, आपने चाहे इंडियन मिलिट्री एकेडमी के लिए अप्लाई किया है, चाहे आपने ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी के लिए अप्लाई किया है, चाहे आपने एयरफोर्स एकेडमी के लिए अप्लाई किया है, चाहे आपने नेवल एकेडमी के लिए अप्लाई किया है, इंडियन आर्म फोर्सेज में ऑफिसर बनने के लिए आपने किसी भी विंग में अप्लाई किया है, आप तब तक एज एन ऑफिसर ज्वाइन नहीं कर सकते जब तक एसएसबी सर्विस सिलेक्शन बोर्ड आपको रिकमेंड नहीं करता है। अनलेस एंड अनटिल एसएसबी आपको रिकमेंड नहीं करेगी, you can not join the Indian arm forces as an officer, इधर इन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स। सो एक बार आपने रिटर्न का पेपर दिया, रिटर्न का रिजल्ट आया, आपका सिलेक्शन हुआ, सिलेक्शन होने के बाद एक या दो महीने के अंदर अंदर आपको एसएसबी की तरफ से कॉल आता है। एसएसबी का कॉल लेटर में फिर आपको बताया जाता है कि आपकी एसएसबी वगैरह कहाँ होनी है एंड फिर वहाँ पर पहुँचना आपको कब तक है, कितने वक्त तक आपको रिपोर्ट करना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह उसमें दी जाती है। एंड उसके बाद आप वहाँ पहुँचते हैं, रिपोर्टिंग वगैरह होती है एंड then सबसे इम्पोर्टेंट जो प्रोसीजर है इस पूरी सिलेक्शन प्रोसीजर का वो चालू होता है। That is the SSB interview और सर्विस सिलेक्शन बोर्ड इंटरव्यू या फिर इंटेलिजेंस एंड पर्सनालिटी टेस्ट, जो भी आप इसे बोलना चाहें। एसएसबी का जो इंटरव्यू है, now the thing is SSB is not a test of knowledge, it's a test of personality. SSB के टेस्ट में आपकी पर्सनालिटी चेक होती है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। एसएसबी के टेस्ट में आपकी पर्सनालिटी वगैरह चेक की जाती है। अब पर्सनालिटी में अब, अ, हर एक इंसान का अपना अलग-अलग व्यक्तित्व होता है, कोई भी दो इंसान जो है सेम नहीं होते, तो हर एक इंसान का अपना अलग-अलग व्यक्तित्व होता है। तो पर्सनालिटी चेक करने का ये मतलब नहीं है कि वो आपको एनालाइज कर कर ये देखना चाहते हैं कि आप कैसे इंसान हो या कैसे इंसान नहीं हो। एक सर्टेन पैरामीटर बनाया गया है fifteen office, fifteen officer like qualities का। इन 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटीज के रिस्पेक्ट में, के अगेंस्ट में आपको चेक किया जाता है, आपको टेस्ट किया जाता है और उसके बाद एनालाइज किया जाता है और एसेस किया जाता है कि आप में आर्म फोर्सेस में ऑफिसर बनने लायक कैपेबिलिटीज हैं या नहीं है। ये टेस्ट दो पार्ट्स में कंडक्ट होता है। पहला होता है स्टेज वन जिसको स्क्रीनिंग बोला जाता है, और दूसरा होता है स्टेज टू जो आपकी मेन एसएसबी होती है। स्टेज वन जो आपकी स्क्रीनिंग होती है वो जिस दिन आपकी रिपोर्टिंग होती है उसके अगले दिन कंडक्ट की जाती है, और उसमें जो बच्चे रिकमेंड होते हैं, जो बच्चे स्टेज टू के लिए रिकमेंड होते हैं उनको रिटेन किया जाता है, उनको एसएसबी सेंटर में रखा जाता है और बाकी बच्चों को उसी दिन लौटा दिया जाता है। उसके अगले दिन से फिर स्टेज टू जो है उसकी शुरुआत होती है, और स्टेज टू में फिर उनके आने वाले तीन चार दिनों में तीन टेस्ट होते हैं। एक होता है साइकोलॉजी का टेस्ट, दूसरा होता है पर्सनल इंटरव्यू और तीसरा होता है ग्राउंड पर टेस्ट जिसको जीटीओ बोला जाता है। तो ये सारे टेस्ट वगैरह जो हैं किए जाते हैं कैंडिडेट के ऊपर, और इसके थ्रू फिर एसेस किया जाता है, चेक किया जाता है कैंडिडेट को कि उसमें आर्म फोर्सेस में ऑफिसर बनने लायक कैपेबिलिटीज या क्वालिटीज हैं या नहीं है। अगर उसमें वो क्वालिटीज हैं तो फिर उसे रिकमेंड किया जाता है मेडिकल्स के लिए, और अगर उसमें वो कैपेबिलिटीज या क्वालिटीज नहीं है तो फिर उसको रिजेक्ट किया जाता है या फिर रिकमेंड नहीं किया जाता है एंड वापस भेज दिया जाता है। तो स्टेज टू में तीन चीजें होती हैं, आपका साइकोलॉजी का टेस्ट होता है, आपका पर्सनल आपका पर्सनल इंटरव्यू होता है और ग्राउंड पर टेस्ट होता है। ये तीनों टेस्ट तीन अलग-अलग एसेसर्स के द्वारा किए जाते हैं। ये तीनों आपका टेस्ट वगैरह लेने के बाद कॉन्फ्रेंस में बैठते हैं। कॉन्फ्रेंस में फिर तीनों अपने अपने असेसमेंट के बेसिस पर हर एक कैंडिडेट के कैंडिडेचर के बारे में डिस्कस करते हैं and they decide over this ultimate question कि आपने रिकमेंड किया जाना है या फिर आपको रिकमेंड नहीं किया जाना है। तो जो भी फिर केस होता है, अगर आप रिकमेंड होते हैं तो आपको फिर मेडिकल के लिए रिटेन किया जाता है, और अगर आप रिकमेंड नहीं होते हैं तो फिर आपको वापस लौटा दिया जाता है। रिकमेंड होने के बाद में फिर आपको मेडिकल वगैरह होता है। मेडिकल में फिर अगर आप फिट डिक्लेयर किए जाते हैं तो उसके बाद में मेरिट लिस्ट आती है एंड मेरिट लिस्ट में फिर आपका नाम आने के बाद में आप Indian military academy, air force academy, naval academy, officers training academy, whatever was your choice of service and whatever the academy has been allotted as per your rank, उसको आप ज्वाइन करते हैं। सो दिस इज द जनरल और जनरल डिस्कशन अबाउट एसएसबी इंटरव्यू कि एसएसबी के इंटरव्यू में बेसिक क्या चीजें होती हैं। यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि चाहे आपका इंटरव्यूइंग अफसर हो, चाहे साइकोलॉजी का टेस्ट कंडक्ट होने के बाद साइकोलॉजिस्ट हो या जीटी हो, ग्राउंड टेस्टिंग ऑफिसर हो, तीनों जो हैं एक पर्टिकुलर साइंटिफिक मेथड है, एक टेस्टिंग प्रोसीजर है, उसको फॉलो कर रहे हैं, जिसमें वो आपकी पर्सनैलिटी को असेस कर रहे हैं, पर्सनैलिटी को असेस कर रहे हैं with respect to the 15 officer like qualities. With respect to 15 officer like qualities आपकी पर्सनैलिटी को जज किया जा रहा है, उसके अकॉर्डिंग इसको चेक किया जा रहा है। तीनों आप में एक ही चीज देख रहे हैं कि आप में ऑफिसर लाइक क्वालिटीज हैं या नहीं है। आप शो कर रहे हैं, आप शो ऑफ कर रहे हैं, आप जेन्यून हैं, ये सारी चीजें चेक होती हैं। It's a very time tested method, बहुत वक्त से इस प्रोसीजर के इस्तेमाल से आर्म फोर्सेस ऑफिसर्स का सिलेक्शन हो रहा है। आप इस मेथड को फूल नहीं कर सकते, आपको अपने आप को ग्रूम करना पड़ेगा, आपको अपने आप को तैयार करना पड़ेगा इस सिलेक्शन प्रोसीजर के के केपेबल बनाने के लिए, ताकि ये आपको रिकमेंड कर सके। एंड इससे रिलेटेड काफी सारे वीडियोस वगैरह हम लोगों ने पहले डाले थे and in the subsequent lectures we will be discussing about the entire procedure in which we should be preparing for SSB interviews. हम उस सब के बारे में बातचीत करेंगे, मगर अल्टीमेटली जो चीज यहाँ पर चेक होगी वो आप हैं, जो चीज यहाँ पर देखी जाएगी वो आपका व्यक्तित्व है। और व्यक्तित्व भी ऐसा नहीं है कि आप किसी भी तरीके के व्यक्तित्व के इंसान हो तो उसको रख लिया जाए। आपके व्यक्तित्व को, आपकी पर्सनैलिटी को 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटीज के रिस्पेक्ट में टेस्ट किया जा रहा है और फिर जिस तरीके का भी फिर आपका बिहेवियर और जिस तरीके की का भी आपका असेसमेंट निकल कर आता है उसके बेसिस पे फाइनली एसएसबी कॉल लेती है दैट आपको रिकमेंड करना चाहिए ट्रेनिंग के लिए या फिर नहीं। तो ये जो है ये एक जनरल आपका ओवरव्यू है। इसके बारे में obviously in the upcoming lectures we will be talking about in great details. अब एक लास्ट चीज before concluding this session, candidates वगैरह जिनका सिलेक्शन होता है, जिनका रिटन एग्जामिनेशन वगैरह क्लियर हो जाता है, जब एक बार रिटन का पेपर आपका निकल कर आ गया है, एसएसबी का कॉल अब आपके पास में आने वाला है, तो कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं जिनको आपने अपने पास में तैयार रखना है, इन हैंड आपके पास में वो डॉक्यूमेंट्स वगैरह तैयार होने चाहिए। सबसे पहले आपकी टेंथ की जो मार्कशीट है वो ओरिजिनल में आपके पास में होनी चाहिए आपके पोजीशन में। उसी के तरह ट्वेल्थ की जो मार्कशीट है वो भी आपके पास आपके पोजीशन में होनी चाहिए। देन टेंथ और ट्वेल्थ के आपके पासिंग सर्टिफिकेट्स आते हैं, टेंथ और ट्वेल्थ के आपके पासिंग सर्टिफिकेट्स आते हैं, आपके पास में वो सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। उसके बाद में फिर आपकी जो ग्रेजुएशन की डिग्री है या फिर ग्रेजुएशन की जो मार्कशीट्स हैं वो आपके पास में होनी चाहिए। ग्रेजुएशन की डिग्री भी और ग्रेजुएशन की मार्कशीट, ये सारी चीजें आपके पास ओरिजिनल में होनी चाहिए। इसकी फोटोकॉपी भी आपको लेकर जानी होती है, मगर इनको साथ में आपको ओरिजिनल में भी लेकर जाना होता है। अब कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास में ग्रेजुएशन की सारी मार्कशीट्स नहीं होती या कॉलेज में जमा हो जाती हैं, तो फिर कॉलेज के जो भी आपके हेड होते हैं उनसे लेटर हेड पर आपको लिखवा कर लेकर जाना पड़ता है उनकी सील एंड सिग्नेचर के साथ में कि ये व्यक्ति जो है वो हमारे सो एंड सो कॉलेज में पढ़ रहा है, इनकी सारी मार्कशीट वगैरह हमारे ग्रेजुएशन की सारी मार्कशीट हमारे पोजीशन में है एंड ये जो भी इंफॉर्मेशन वगैरह रिगार्डिंग मार्क्स एंड सारी चीज़ें दे रहे हैं वो सही हैं, हम उसको सर्टिफाई करते हैं। इस तरीके से फिर आपको एक लेटर हेड लिखवा के लेकर जाना पड़ता है अगर ग्रेजुएशन की मार्कशीट या फिर ओरिजिनल आपके पास में अपने पोजीशन में नहीं है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स मिनिमम आपके पास होने चाहिए एंड इन डॉक्यूमेंट्स वगैरह के साथ में उनकी फोटोकॉपीज वगैरह भी आप लेकर जाते हो। इसी के साथ में जब आप एग्जाम का फॉर्म भरते हो तो आप तब आप एक गवर्नमेंट की फोटो आईडी वगैरह आ, उसका फोटो आईडी वगैरह जो है उसको भी आप अपलोड करते हो। तो वो फोटो आईडी जो आपने फॉर्म भरते वक्त, यूपीएससी का फॉर्म भरते वक्त अपलोड की थी, आपको वो फोटो आईडी ओरिजिनल में अलॉन्ग विद फोटोकॉपीज एसएसबी के आ, वक्त में लेकर आपको जाना होता है। तो ये कुछ पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे ही अपना रिजल्ट आए इनको आपको अगर नहीं है आपके पास, कहीं आपने रख छोड़े हैं, कहीं पर अगर सबमिटेड हैं या फिर आपने स्कूल से पासिंग सर्टिफिकेट इशू नहीं कराए हैं, कई सारे बच्चे नहीं कराते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप इनकी व्यवस्था कर लें इन, और इनका आप, आपके पास पोजीशन होना चाहिए। ये सब ओरिजिनल में लेकर आपको जाना पड़ेगा। अगर ये चीज़ें आप लेकर नहीं जाएंगे, ये मार्कशीट ये सारी चीज़ें आप लेकर नहीं जाएंगे, तो फिर आपको एसएसबी इंटरटेन नहीं करेगी एंड आपको रिटर्न कर दिया जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार बच्चे भूल जाते हैं and that is not a good thing, that is not a thing that is expected from a candidate जो आर्मी में या नेवी में या एयरफोर्स में, में अफसर बनने के लिए आया है। इतनी रिस्पॉन्सिबल पोस्ट पे जो बंदा अगर आया हुआ है अपने आप को टेस्ट करवाने के लिए और इस एस्पिरेशन के साथ में कि वो रिकमेंड होके जाएगा, इन फोर्सेस को ज्वाइन करेगा, उससे एक्सपेक्ट किया जाता है कि इस तरीके की लापरवाहियां वो ना करे। तो ये सारी पोजीशन में आपके पास में सर्टिफिकेट्स वगैरह होने चाहिए। अब थोड़ा सा हम लोग बात करेंगे फॉर्म भरने के इंस्ट्रक्शंस के बारे में। आपने फॉर्म जो है वो यूपीएससी की वेबसाइट पर जाके भरना है। ये वेबसाइट का लिंक आपको, ये वेबसाइट का जो नाम है वो आपको बताया हुआ है, वेबसाइट का एड्रेस जो है वो आपको दिया हुआ है। इसके बाद में आपने ये जो एप्लीकेशन भरनी है ये दो पार्ट्स में भरनी है। ये एप्लीकेशन पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में भरनी है। जब तक आप पार्ट वन और पार्ट टू पूरे नहीं भरोगे तब तक आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट नहीं मानी जाएगी। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। कई सारे बच्चे जो हैं पार्ट वन भर के भूल जाते हैं या कई बोलते हैं चलिए पार्ट टू बाद में भर देंगे और डेट वगैरह निकल जाती है, कई सारे कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। बचना है इन सब चीजों से, एक ही वक्त में बैठकर आपने पार्ट वन भी फिल करना है, पार्ट टू भी फिल करना है। Unless and until both the parts of the application are not filled, आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट नहीं मानी जाएगी, आपका कैंडिडेचर सक्सेसफुल नहीं माना जाएगा। इसके बाद में जब आप एप्लीकेशन वगैरह भरना शुरू करें, उसके पहले आपके पास अपने सिग्नेचर और अपनी फोटोग्राफ दोनों की स्कैंड फोटोग्राफ्स होनी चाहिए जेपीजी, जेपीजी के फॉर्मेट में, और 300 केबी से उनका साइज बड़ा नहीं होना चाहिए, 20 केबी से उनका साइज कम नहीं होना चाहिए। इतना आपको व्यवस्था वगैरह कर कर रखनी है। 300 केबी से ज्यादा गया, 20 केबी से कम गया तो फिर आपका जो ऑनलाइन फॉर्म सिस्टम है वो आपकी फोटोग्राफ्स या फिर फोटोग्राफ या सिग्नेचर को एक्सेप्ट नहीं करता है। तो ये सारी चीजें आपको पहले से अपने पास रखनी है before filling the form. And दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। जब आप अपना फॉर्म वगैरह भर रहे हैं तो आपका जो नाम आप उस फॉर्म में डालेंगे, आपके फादर का नाम आप जो उस फॉर्म में डालेंगे, आपकी मदर का नाम जो आप इस फॉर्म में डालेंगे और आपकी डेट ऑफ बर्थ उस फॉर्म में आप भरेंगे, वो सारे वही होने चाहिए जो आपके मैट्रिकुलेशन या फिर आपके टेंथ के सर्टिफिकेट में मेंशन किए गए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपकी माताजी का नाम और आपकी डेट ऑफ बर्थ, ये चार इंफॉर्मेशन ऐसी हैं जो आप यूपीएससी के फॉर्म में अगर भर रहे हैं तो ये एग्जैक्टली वही होनी चाहिए जो आपकी टेंथ की मार्कशीट में लिखी गई है। अगर एक शब्द भी इधर से उधर उसमें होता है तो फिर आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो सकता है। इस बात का अपने को ध्यान रखना है। आपका नाम, आपके फादर का नाम, आपकी मदर का नाम और आपकी डेट ऑफ बर्थ एग्जैक्टली वही होनी चाहिए जो आपके मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट में, आपकी टेंथ की मार्कशीट में दी हुई है। इसके बाद में आप जब फॉर्म वगैरह फिल करेंगे, पहले भी बात करी थी, एक बार फिर से हम इसको डिस्कस करते हैं कि आपने अपनी एक फोटो आईडी जो है, एक फोटो आईडी जो है फॉर्म वगैरह भरते वक्त आपको लगानी है। या तो आधार कार्ड हो सकता है, वोटर कार्ड हो सकता है, PAN card, passport, driving licence, या फिर कोई और फोटो, फोटो आईडी हो सकती है जो स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट ने आपको इशू की है। मगर कोई एक फोटो आईडी है, कम से कम एक मिनिमम एक फोटो आईडी जो है वो आपको अपने फॉर्म में लगानी ही है, आपको अपने फॉर्म में अपलोड करनी है। और जब आपका सिलेक्शन वगैरह होता है, जब आप एसएसबी वगैरह के लिए जाते हैं और पूरा प्रोसीजर जब तक चलता है, आपके पास में वो फोटो, वो फोटो, फोटो आईडी होनी चाहिए। अगर आपने पैन कार्ड लगाया है तो वो पैन कार्ड ओरिजिनल में लेकर फिर आप एसएसबी में भी जाओगे और आगे भी जो प्रोसीजर वगैरह होगा वो पैन कार्ड आपका फिर पोजीशन में आपके होना चाहिए। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिसका हमको ध्यान रखना है। बिसाइड दिस, जो एप्लीके-, जब आप फॉर्म वगैरह भर रहे हैं तो जिस ईमेल आईडी का आप इस्तेमाल करते हैं, इंश्योर करिए कि जब तक सिलेक्शन की पूरी प्रोसीजर हो नहीं जाती तब तक वो ईमेल आईडी जो है एक्टिव रहे, क्योंकि जो भी इंफॉर्मेशन वगैरह आपके एग्जाम से रिलेटेड है आपकी ईमेल आईडी पर आपको बताया जाएगा। अगर आपका सिलेक्शन होता है, रिटर्न क्लियर होता है, तो एसएसबी का जो कॉल है वो ईमेल आईडी के थ्रू ही आपको आएगा, कोई अलग से रिटर्न, अ, कॉरेस्पॉन्डेंस वगैरह नहीं किया जाता, ईमेल के ही थ्रू ही आपको बताया जाता है। एंड ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इसको ध्यान में रखना है। ईमेल आईडी जो भी आपने अपने फॉर्म में डाली है वो ईमेल आईडी एक्टिव रहनी चाहिए जब तक एग्जाम का पूरा प्रोसीजर वगैरह चल रहा है, या फिर एग्जाम के प्रोसीजर में आपके साथ कम्युनिकेशन वगैरह चाहे तो यूपीएससी कर, कर सकती है या फिर आपके जो भी रिस्पेक्टिव सर्विस है, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, कहीं से भी अगर आपका, आपके साथ कम्युनिकेशन वगैरह किया जाता है। और बाकी फिर ये बात कि आप अपने ईमेल्स वगैरह रेगुलर चेक करते रहें, अपना स्पैम फोल्डर, फोल्डर देख लें एंड नज़र बना के रखें। कुल मिलाकर जब तक आपका प्रोसीजर वगैरह चल रहा है तब तक आपको काफ़ी ज़्यादा जागरूक रहना है। So with this we come to the end of the session. इसमें हम लोगों ने वेरियस एस्पेक्ट्स के बारे में बात करी है कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज एग्जामिनेशन के। सर ने पहले आ, कई सारे एस्पेक्ट्स वगैरह के बारे में बातचीत करी, देन फिर मैंने उसी बात को कंटिन्यू किया है। We have tried to the best of our knowledge to impart uh, information regarding Combined Defense Services examination to all the candidates who are uh, aspiring to appear for the examination. And uh, we expect कि आप लोगों के काफी सारे डाउट्स वगैरह क्लियर हुए होंगे। हैविंग सेड दैट, अगर आप लोगों के मन में और भी कुछ डाउट्स हैं, आपके मन में कुछ शंकाएँ हैं, आपके मन में कुछ क्यूरीज वगैरह हैं, तो आप चैट विंडो में लिख सकते हैं। We will be happy to answer them. And CDS के अब जो सेशंस वगैरह हैं रेगुलर टाइम पीरियड में वक्त, वक्त पर आपको अपलोड होते रहेंगे। So they will be helping you with your preparation. And बाकी कोई भी क्वेश्चन डाउट्स वगैरह आपके आते हैं आप पूछ सकते हैं, we will be happy to answer. And I will say that uh, good luck to all the chaps who are right now in the phase of preparation. मेहनत करते रहें, लड़ते रहें, don't lose hope, keep working, keep working hard, clear the examination, get uh, recommended by SSB, excel, join the academy, wear the uniform and serve the nation with honor. Thank you and Jai Hind.